माता सीता ने दो नहीं, बल्कि एक बालक को दिया था जन्म। हिंदुओं के महाकाव्य रामायण से हम सभी परिचित हैं, जिसको महर्षि वाल्मीकि जी ने रचित किया था और बाद में महाकवि तुलसीदास जी ने उसे आम लोगों के लिए सरल भाषा में उपलब्ध करवाया था, जिसमें विष्णु भगवान के अवतार श्री राम और लंका नरेश रावण के बीच माता सीता के अपहरण के बाद लड़ाई में श्री राम की विजय गाथा का मनोहारी चित्रण किया गया है। ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं प्रभु श्री राम के पुत्र luv kush के बारे में, क्योंकि माना जाता है कि माता सीता ने सिर्फ एक ही बालक लव को जन्म दिया था, तो फिर कुश का जन्म कैसे हुआ, आइए जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि रावण को हराने के पश्चात और अपने चौदह साल के वनवास को संपूर्ण करने के पश्चात श्री राम अयोध्या वापस लौटे थे और अपना राजपाट संभालने लगे थे कि तभी उनको माता सीता के गर्भवती होने की सूचना मिली, जिससे प्रभु श्री राम काफ़ी खुश हुए। लेकिन प्रजा में इस बात को लेकर रोष उत्पन्न हो गया था क्योंकि माता सीता रावण की लंका से लौट कर आई थी। ऐसे में उस वक्त यदि कोई स्त्री किसी पराये मर्द के पास से वापस लौटती थी तो उसे है दृष्टि से देखा जाता था, जिस वजह से माता सीता ने अयोध्या को छोड़ने का फैसला ले लिया। हालांकि श्री राम उनके इस फैसले से दुखी थे, लेकिन प्रजा की खातिर उन्होंने माता सीता के इस फैसले में हामी भर दी। जिसके बाद स्वयं लक्ष्मण जी माता सीता को महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में पहुंचाकर आए थे। कहते हैं महर्षि वाल्मीकि ने माता सीता को पुरानी जिंदगी के गमों को भुलाकर नया जीवन जीने को कहा और उन्हीं के आश्रम में माता सीता ने एक बालक को जन्म दिया, जिसका नाम महर्षि वाल्मीकि ने लव रखा। एक बार की बात है, जब माता सीता जंगल में कुछ लकड़ियां इकट्ठे करने गईं, तब उन्होंने अपने कार्य में मग्न महर्षि वाल्मीकि को लव को संभालने को कहा, जिस पर महर्षि वाल्मीकि ने सिर हिलाकर हाँ कर दी। लेकिन माता सीता ने देखा कि महर्षि वाल्मीकि अपने कार्य में ध्यान लगाए हुए हैं और लव की ओर उनका कोई ध्यान नहीं है, तो उन्होंने लव को अपने साथ ही ले जाने का निश्चय किया। उधर महर्षि वाल्मीकि ने जब अपने आसपास लव को नहीं पाया तो उनको ये भय हो गया कि शायद लव जंगल की ओर कहीं चला गया है और जहां उसको किसी जंगली जानवर ने अपना शिकार बना लिया होगा। अब वह माता सीता को क्या जवाब देंगे। जिसके बाद उन्होंने घास में एक मंत्र पढ़कर हूबहू लव की शक्ल का एक बालक उत्पन्न कर दिया। लेकिन इतनी देर में जब माता सीता जंगल से वापस लौटी तो उनके साथ लव को देखकर महर्षि वाल्मीकि आश्चर्यचकित रह गए। कहते हैं तब से माता सीता ने दो बालकों लव और कुश की परवरिश की और महर्षि वाल्मीकि के ही आश्रम में लव और कुश को शिक्षा प्राप्त हुई।